दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे, दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों बात करेंगे best penny stock 2021 below 10 rupees. तो दोस्तों टाइटल आपने रीड कर लिया होगा, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जैसे आपको पता है मैंने एक तरीका निकाला कि मैं आप लोगों की हेल्प कर सकूं, ठीक है। वो तरीका क्या है, अगर आप इस चैनल को या इस वीडियो को शेयर करोगे फेसबुक, ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप और हर किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में, तो संडे को मैं एक क्लास लेने वाला हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें मैं आपको इंक्लूड करूँगा, राइट। और जिसमें जो भी आपके क्वेश्चन होंगे आप पूछ सकते हो, आधे घंटे का वो सेशन होगा, ठीक है। या फिर मैं खुद की एक स्ट्रैटेजी शेयर करूँगा वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट, राइट। तो अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो भाई इस वीडियो को शेयर करो अभी के अभी फेसबुक, ट्विटर, Telegram, और मुझे टैग करो ट्विटर में, या मुझे आप डीएम कर सकते हो Instagram में। मेरी आईडी है वी आर स्टॉक्स के नाम से, ठीक है। तो आप मुझे वहाँ डीएम करके पार्टिसिपेट कर सकती हो इस संडे का जो भी मैं लेने वाला हूँ क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर आप ले करना चाहते हो पार्टिसिपेट तो भैया कर दो अभी के अभी। अब बढ़ते हैं हमारे आज के वीडियो की तरफ। तो दोस्तों लाया हूँ आपके लिए top 5 multibagger penny stock जो करंटली 10 रुपये के नीचे ट्रेड कर रहे हैं। और बोल सकते हो जो top 5 penny multibagger penny stock की मैं बात कर रहा हूँ उसमें आपका 1 रुपये का स्टॉक भी है, आपका 5 रुपये का स्टॉक भी है, आपका 7 रुपये का स्टॉक भी है और आपका 3 रुपये का स्टॉक भी है। तो मैंने आप बोल सकते हो मैंने हर एक नंबर से एक स्टॉक पिक किया है जो डेफिनेटली एक multibagger रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में। तो चाहो तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन भाई इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ले लेना या खुद की रिसर्च ऐड करने के बाद ले सकते हो। और कभी भी अगर इन्वेस्टमेंट करते हो तो भाई अपना रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट को पक्का फॉलो करना, ठीक है। ये प-, दो चीज़ें पक्का फॉलो करना, मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट, और कुछ करो या ना करो, राइट। तो लेके चलता हूँ, अ, स्टॉक्स के नाम की तरफ, कंपनी क्या करती है, स्टॉक का चार्ट क्या बोल रहा है और हमें किस वैल्यूएशन में अभी मिल रहा है, तो देख लेते हैं एक बार। और जो भी आपका सुझाव है नीचे कमेंट करके आप, अ, बता सकते हो कि आपको वीडियो कैसा लगा, गंदा लगा, अच्छा लगा, जो भी होगा आप नीचे सुझाव, अ, डाल सकते हो। तो दोस्तों हमारा पहला best penny stock का नाम है, उसका नाम दोस्तों पीएमसी फिनकॉम लिमिटेड है, एक बीएसई में लिस्टेड कंपनी है। करंटली 1 रुपये के आसपास स्टॉक का प्राइस चल रहा है। और दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को स्किप ना करें, आपके पैसों का सवाल है, राइट। वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास करना, I know लोग नहीं देख पाते हैं लेकिन आप प्रयास करना, ठीक है भाई। तो दोस्तों देख सकते हो ये स्टॉक आपको याद होगा, पीएमसी फिनकॉम लिमिटेड एक फाइनेंस की कंपनी है, राइट। तो डेफिनेटली आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो। कुछ रीजन्स है स्टॉक को रडार के रखने के। आपको याद होगा स्टॉक जब आपका पैंतीस पैसे और चालीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था तो तुम्हारे चैनल मतलब आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर ही मैंने आपको जो स्टॉक रिकमेंड किया था बिलो वन रुपी के स्टॉक में, और स्टॉक हमें अभी मोर देन थ्री हंड्रेड परसेंट की रिटर्न दे भी रहा था और अब स्टॉक लगातार एक लोअर सर्किट में जा रहा है। तो दोस्तों मुझे लगता है पर्सनली कि ये स्टॉक आपको एक multibagger रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में। उसके कुछ कारण हैं। दोस्तों सबसे पहला कारण ये है कि कंपनी ने हाल फिलहाल में दिसंबर क्वार्टर में अच्छे खासे रिजल्ट शो करे, ऑलमोस्ट ढाई करोड़ के आसपास का प्रॉफिट दिया है। एक सबसे बड़ा कारण यही है। और कंपनी लगातार नए बिजनेसेस में एंटर कर रही है और साथ में दोस्तों स्टॉक ने एक मल्टी ईयर का ब्रेकआउट भी दिया है चार्ट में। तो आपको अगर मैं चार्ट दिखाता हूँ दोस्तों, देख सकते हो वन ईयर का चार्ट आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों देख सकते हो एट्टी फाइव पैसे के आसपास और अस्सी पैसे के आसपास स्टॉक ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया है, जिस वजह से लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है। तो आप चाहो तो स्टॉक को अस्सी पैसे के आसपास बाय करके चल सकते हो, क्योंकि अस्सी पैसे का इसका एक मल्टी ईयर का ब्रेकआउट का सपोर्ट है। तो डेफिनेटली अस्सी पैसे या एक रुपये के आसपास ये टेस्ट करने आएगा और वहाँ से ये बाउंस कर सकता है। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को रडार में रखो। एक बार इसके कंपनी का आपको प्रॉफिट दिखा देता हूँ कि मैं किस प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ। दोस्तों देख सकते हो पीएमसी फिनकॉर्प के मैंने रिजल्ट्स खोल रखे हैं, आपको दिख रहा होगा very positive financial performance in December 2020। आप देख सकते हो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2.4 करोड़ के आसपास कंपनी ने प्रॉफिट दिया था। ठीक है भाई, तो दोस्तों बढ़ते हैं हमारे best penny stock below ten rupees stock number two, जिसका नाम है। तो दोस्तों जो हमारा दूसरा penny स्टॉक है उसका नाम सिंकॉम फॉर्मुलेशन इंडिया लिमिटेड है। जी हाँ दोस्तों, ये भी एक बीएसई की लिस्टेड कंपनी है और एक फार्मास्यूटिकल स्टॉक ये है। तो डेफिनेटली अगर आप कोई फार्मा कंपनी ढूंढ रहे हो जो penny स्टॉक के आसपास अभी ट्रेड कर रही है तो भाई इसमें पैसा लगाया जा सकता है। कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल कंपनी है। ठीक है भाई, कंपनी में ऐसा कुछ नहीं है कि कंपनी में कुछ घटिया हुआ हो, बुरा हुआ हो पास में, जिस वजह से स्टॉक आज इतने कम में ट्रेड कर रहा है। ठीक है, कुछ गलत हुआ होगा इसलिए इसने ट्रेड कर रहा है, लेकिन कंपनी लगातार अपनी सेल्स में इंक्रीमेंट कर रही है, ग्रोथ दिखा रही है और साथ में दोस्तों कंपनी ने दिसंबर क्वार्टर में काफ़ी अच्छे रिजल्ट दिए हैं। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को हम रडार में रख सकते हैं। आपको मैं दिखाया था स्टॉक का पहले पर चार्ट। तो दोस्तों आप देख सकते हो, अगर मैं बात करता हूँ वन ईयर की चार्ट का, तो दोस्तों देख सकते हो इस स्टॉक ने दोस्तों, खासकर इस स्टॉक की बात कर रहा हूँ, इसने एक मल्टी ईयर का ब्रेकआउट दिया है। ठीक है, आप देख सकते हो मैक्स चार्ट मैं खोल रहा हूँ, ठीक है, फा-, फाइव ईयर्स का। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, तीन रुपये के ऊपर। तो स्टॉक डेफिनेटली तीन रुपये के आसपास एक अच्छा बैट बन सकता है। और स्टॉक ने दो हज़ार बीस के आसपास पचास और सत्तर पैसे का लो लगाया था, जहाँ से वो एक, अ, बाउंस करके चार रुपये का हाई इसने लगाया। तो मतलब ऑलरेडी स्टॉक मल्टी का स्टॉक था और बन भी सकता है फ्यूचर में। तो डेफिनेटली तीन रुपये के आसपास स्टॉक ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, जहां स्टॉक को हम बाय करके चल सकते हैं आसानी से। और अगर बात करता हूं कंपनी के फाइनेंशियल, तो एक बार फाइनेंशियल देख लो।
तो दोस्तों आप देख सकते हो सिंकॉम फॉर्मुलेशन इंडिया लिमिटेड का मैंने फाइनेंशियल खोल रखी है, 244 करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का, ठीक है, राइट। और अगर बात करते हैं कंपनी में और दोस्तों क्या बढ़िया, दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में company is almost debt free. जी हाँ दोस्तों, कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है और दोस्तों देख सकते हो कंपनी लगातार प्रॉफिट दे रही है, ठीक है, रिपीटेड प्रॉफिट्स, राइट। अब आपको लेके चलता हूँ स्टॉक के क्वार्टरली रिजल्ट्स की तरफ। दोस्तों आप देख सकते हो दिसंबर में जो कंपनी की सेल्स थी वो 84 करोड़ के आसपास की कंपनी ने सेल्स दिखाई थी अपनी बुक्स में। अगर नेट इनकम की बात करता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हो जो नेट इनकम थी दिसंबर क्वार्टर में वो 10 करोड़ के आसपास निकल के आती है। दोस्तों आप देख सकते हो 10 करोड़ के आसपास की इनकी नेट इनकम थी और उससे पहले इनकी 9 करोड़ के आसपास की प्रॉफिट था। और दोस्तों देख सकते हो आप कि कंपनी लगातार आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे रही है, एटलीस्ट आपके बुक्स में एक प्रॉफिट शो कर रही है। और दोस्तों अगर बात करते हैं अर्निंग पर शेयर की तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी ठीक ठाक है, इतना अच्छा नहीं है लेकिन ठीक ठाक है, हम इसमें इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं प्रमोटर की शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो दोस्तों आप देख सकते हो जो मालिक है लगातार अपने स्टॉक बाय कर रहे हैं पब्लिक से, ठीक है। पहले 38% के आसपास की होल्डिंग थी, अब आपकी 41% के आसपास निकल के आती है। तो मतलब लगातार इनके प्रमोटर्स का भी पैसा बढ़ रहा है स्टॉक में, मतलब वो बाय कर रहे हैं पब्लिक से माल। तो डेफिनेटली भाई आप इस multibagger penny stock को रडार में रख सक-, रख सकते हो। अब मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे तीसरे multibagger penny stock की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों हमारा टॉप multibagger penny stock है जिस, जिसका नाम है कंफर्ट कॉमो ट्रेड लिमिटेड। दोस्तों ये भी एक बीएसई की लिस्टेड कंपनी है। और दोस्तों बता देना चाहता हूँ कंपनी आपका ट्रेडिंग करवाती है कमोडिटी मार्केट में, ठीक है। तो अभी करंट प्राइस चल रहा है स्टॉक का साढ़े छः रुपये के आसपास, ठीक है। तो डेफिनेटली स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो। चार्ट के हिसाब से अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो दोस्तों एक वन ईयर के चार्ट में स्टॉक ने एक पाँच रुपये के प्राइस के आसपास एक मल्टी ईयर का ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। तो ये एक रेंज इसका बाय रेंज बनती है पाँच रुपये के आसपास और डेफिनेटली आपको ये भी एक अच्छे टारगेट दिखा सकती है। साथ में अगर बात करता हूँ कंपनी के फाइनेंशियल की, तो फाइनेंशियल के लेके चलता हूँ कंपनी के पी एंड एल की तरफ। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने कंफर्ट कॉमो ट्रेड लिमिटेड के बारे में खोल रखा है, ठीक है। तो आप दोस्तों देख सकते हो कंपनी का मार्केट कैप छः six point five two crore के आसपास का है। और अगर बात करते हैं कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी तो दोस्तों आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों बुक वैल्यू के हिसाब से कंपनी काफ़ी सस्ते में आपको मिल रही है, क्योंकि कंपनी लगातार आपको प्रॉफिट दे रही है बुक्स में, इसलिए आपको काफ़ी सस्ते में अभी मिल रही है। अगर दोस्तों बात करते हैं कंपनी में और क्या बढ़िया है, दोस्तों देख सकते हो कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। अगर आप ऐसी कंपनी ढूंढ रहे हो जो आपको डेट बिल्कुल भी ना हो, कर्जा एक रुपये का ना हो, तो डेफिनेटली आप इसमें बेट लगा सकते हो। और दोस्तों साथ में आप देख सकते हो कंपनी अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड करी, जैसे मैंने आपको अभी बतलाया। और कंपनी के जो नेक्स्ट क्वार्टर है वो एक्सपेक्टेड है कि वो अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं, राइट। अगर बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस, तो दोस्तों नीचे लेके चलता हूँ क्वार्टरली रिजल्ट्स की तरफ। आप दोस्तों देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स थी दिसंबर के आसपास 10 करोड़ की सेल्स थी, राइट, जो कमी आई है लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में। अगर बात करते हैं नेट इनकम की, तो दोस्तों देख सकते हो पहले कंपनी, एक सेकेंड, जी हाँ दोस्तों देख सकते हो, पहले कंपनी कभी लॉस देती थी, कभी प्रॉफिट देती थी, और दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने 10 करोड़ का आसपास का प्रॉफिट दिया है बुक्स में। तो डेफिनेटली दोस्तों एक ही रीजन हो सकते हैं कंपनी को होल्ड करने के लिए जो आपको फ्यूचर में एक multibagger रिटर्न देके जा सकते हैं। ठीक है, अगर बात करते हैं कि इसमें किस किस का पैसा लगा हुआ है तो देख लेते हैं कि प्रमोटर होल्डिंग कितनी है। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने ये प्रमोटर होल्डिंग खोल रखी है। दोस्तों आपको ध्यान देख, देखने को मिलेगा प्रमोटर होल्डिंग स्टॉक में कि मार्च 2018 के आसपास 45% की होल्डिंग थी, जो बढ़कर अभी के डेट में, ठीक है, 47% के आसपास हो चुकी है। तो मतलब लगातार प्रमोटर अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ कर रहे हैं। दोस्तों कभी भी जब भी मालिक अपना पैसा से स्टॉक को बाय करते हैं तो दोस्तों कुछ ना कुछ होने वाला होता है फ्यूचर में कंपनी में, इसलिए वो स्टॉक को इतने महंगे में बाय करते हैं, वो भी पब्लिक से। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो और 53% के आसपास आपके पब्लिक की होल्डिंग है। तो अब दोस्तों बढ़ते हमारे आज के चौथा penny stock below ten rupee जिसका नाम है। तो दोस्तों हमारे चौथा penny stock below ten rupees का नाम है रामा विजन। ये भी एक बीएसई में लिस्टेड कंपनी है। दोस्तों कंपनी का जो मेनली बिजनेस है ये आपके बच्चों और मदर्स के प्रोडक्ट्स होती है उसमें काम करती है। तो मतलब आप बोल सकते हो कि इसका बिजनेस स्किन केयर प्रोडक्ट से रिलेटेड है, राइट। अगर बात करते हैं कंपनी के चार्ट की, दोस्तों देख सकते हो कंपनी लगातार एक लोअर सर्किट में चल रही है। अगर बात करते हैं कंपनी की वन ईयर के चार्ट की, दोस्तों देख सकते हो कंपनी लगातार एक साल से टाइट रेंज में ट्रेड कर रही है। तो दोस्तों ये कुछ रीजन हो सकते हैं स्टॉक को बाय करने के, क्योंकि दोस्तों कोई भी स्टॉक एक टाइट रेंज में कंसोलिडेट, कंसोलिडेट करने के बाद ही ऊपर जाता है। तो जब भी आपको कोई ऐसा पैटर्न दिखे तो आप स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। अगर बात करते हैं कंपनी के पाँच साल के चार्ट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी एक सपोर्ट एरिया के आसपास ट्रेड कर रहा था लास्ट टाइम, तीन रुपये बीस पैसे के आसपास बाउंस करके ऊपर गया है। और दोस्तों ये सपोर्ट आपका 2017 के आसपास का था। तो डेफिनेटली दोस्तों कंपनी मतलब इस स्टॉक में रामा विजन में एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो रहा है जो काफ़ी बढ़िया है टेक्निकल चार्ट के हिसाब से। तो डेफिनेटली इस बॉटम में आप हम स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं जो आपको अच्छे टारगेट दिखा सकता है ऊपर के। एक बार देख लेते हैं कि कंपनी करती क्या है, उसके फाइनेंशियल क्या है, कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है और कंपनी ने लास्ट क्वार्टर में प्रॉफिट दिया है या नहीं दिया है। तो एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने कंपनी के बारे में खोला हुआ है, राइट। जैसे मैंने आपको बताया डिस्ट्रीब्यूट करती है baby and mothers care products के ऊपर ये कंपनी काम करती है। एंड दोस्तों अगर बात करते हैं मार्केट कैप कंपनी का, तो 7 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और बुक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रही है कंपनी, राइट। अगर बात करते हैं कंपनी में और क्या अच्छा है, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी ने हाल फिलहाल के दिनों में डेट रिड्यूस किया है और कंपनी अपने बुक से काफ़ी सस्ते में आपको अभी मिल रही है। और दोस्तों देख सकते हो स्क्रीन में आपको मिल रहा होगा देखने को कि कंपनी लगातार रिपीटेड प्रॉफिट दे रही है लेकिन आपको डिविडेंड नहीं दे रही। दोस्तों अगर आपको कोई कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है प्रॉफिट होने के बावजूद भी, तो दोस्तों वो कंपनी जो पैसा है वो पैसा कंपनी के ग्रोथ में लगाती है। इसका मतलब वो लॉन्ग टर्म के लिए सोच रही है। तो एटलीस्ट कंपनी लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रही है तो भैया बढ़िया है। अगर आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हो तो डेफिनेटली आपको अच्छी इनकम बन सकती है। अगर बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट की, तो दोस्तों देख सकते हो मैं आपको कंपनी के एक बार प्रॉफिट दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स है, आप बोल सकते हैं कांस्टेंट सेल है, साढ़े चौदह करोड़ के आसपास की कंपनी की सेल्स रहती है दिसंबर क्वार्टर में। अगर नेट इनकम की मैं बात करता हूँ दोस्तों देख सकते हो नेट इनकम बीस लाख का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है दिसंबर में और पंद्रह लाख का उससे पहले हुआ था। इट मीन्स कंपनी आपको कभी नाइन माइनस में प्रॉफिट देती है और कभी आपको पॉजिटिव प्रॉफिट देती है। तो डेफिनेटली भैया एटलीस्ट कंपनी आपको बुक्स में प्रॉफिट दे रही है, तो आप स्टॉक को राह में रख सकते हो। और अगर बात करते हैं कंपनी के किस किस का पैसा लगा हुआ है, तो लेके चलता हूँ आपको कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस की तरफ। तो सब देख सकते हो कंपनी में जो प्रमोटर होल्डिंग है वो भी लगातार बढ़ रही है, थोड़े नंबर से बढ़ रही है लेकिन बढ़ रही है। 52% के आसपास आपके प्रमोटर का पैसा लगा है, बाकी आपके पब्लिक का पैसा लगा हुआ है 48% के आसपास। तो दोस्तों ये कुछ रीजंस थे कि भैया स्टॉक में एक मल्टी ईयर का ब्रेकआउट हुआ है, डेफिनेटली आप बाय करके चल सकते हो। दूसरा रीजन दोस्तों, कंपनी स्टॉक जो है इसका टेक्निकल चार्ट में एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन बना रहा है, जहाँ पर स्टॉक हमें काफ़ी पसंद आ रहा है और साथ में कंपनी अच्छा काम कर सकती है अच्छे बिजनेसेस में और फ्यूचर, ठीक है, फ्यूचर में अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है, क्योंकि लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने 20 लाख का प्रॉफिट दिया था। अगर बात करते हैं ईयरली टू ईयर बेसिस में प्रॉफिट में, तो company is a profitable company, ठीक है, हर साल कंपनी कुछ ना कुछ प्रॉफिट निकाल रही है अपने बुक्स में, ठीक है। अब बढ़ते हैं हमारे last top multibagger penny stock की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों, हमारे लास्ट penny स्टॉक का नाम है पिकाडिली एग्रो इंडस्ट्री लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, ये भी आपकी बीएसई में लिस्टेड कंपनी है। कंपनी का काम दोस्तों आप देख सकते हो, ये business of sugar and distillery में काम करती है, मतलब इसका शुगर से रिलेटेड बिजनेस है। तो डेफिनेटली भैया अगर चीनी का व्यापार करती है तो कुछ ना कुछ प्रॉफिटेबल बिजनेस होगा, क्योंकि भैया इंडिया में चीनी की खपत बहुत ज़्यादा होती है। अगर बात करते हैं कंपनी के चार्ट की और कंपनी के पी एंड एल की, तो दोस्तों देख लेते हैं एक बार कंपनी का मार्केट कैप काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, 107 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और करंट प्राइस दोस्तों इसका ग्यारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों आपको याद होना चाहिए ये जो स्टॉक था हमने आपको नौ रुपये के लेवल्स में सजेस्ट किया था एक वीडियो के माध्यम से। तो डेफिनेटली अभी अगर ग्यारह रुपये ट्रेड कर रहा है तो डेफिनेटली अगर आपको ये स्टॉक दस रुपये नौ रुपये के रेट में मिलता है आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। और दोस्तों बात करते हैं कंपनी के बुक्स के अकॉर्डिंग, तो काफ़ी सस्ते में अभी आपको मिल रहा है। और दोस्तों देख सकते हो कंपनी आपको लगातार एक डिविडेंड भी दे रही है टू परसेंट के हिसाब से, ठीक है। तो एक अच्छा खासा डिविडेंड पेइंग कंपनी ये है। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैंने आपको बताया कंपनी अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रही है। और दोस्तों कंपनी नेक्स्ट क्वार्टर में अच्छा रिजल्ट दे सकती है। दोस्तों इससे अच्छी बात नहीं हो सकती कि कंपनी अगर नेक्स्ट क्वार्टर में अच्छे रिजल्ट देगी तो प्राइस में डेफिनेटली इंपैक्ट पड़ेगा, राइट। अगर बात करते हैं कंपनी के दिसंबर क्वार्टर के प्रॉफिट्स की, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने दिसंबर क्वार्टर के प्रॉफिट्स खोल रखे हैं और कंपनी की सेल्स में थोड़ी गिरावट नज़र आ रही होगी आपको।
दिसंबर 89 करोड़ के आसपास की सेल्स थी, जो पहले 106 करोड़ के आसपास की सेल्स थी। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों देख सकते हो दिसंबर में मात्र कंपनी को ढाई करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ था, उससे पहले साढ़े पाँच करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। और दोस्तों देख सकते हो लगातार कंपनी आपको एक प्रॉफिट दे रही है, डिसेंट प्रॉफिट दे रही है, जो अच्छी बात है कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक का बड़ा में रख सकती हो, कंपनी यहाँ पे आपको अच्छे खासे प्रॉफिट दे रही है और एक्सपेक्टेड कर रही है कि नेक्स्ट क्वार्टर अच्छा हो सकता है। और जैसे आपको बताया yearly to yearly basis company is a profitable company. देख सकते हो आप दोस्तों, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। लास्ट ईयर्स ने एफ आई ट्वेंटी में नाइन्टी करोड़ का प्रॉफिट दिया था, तो डेफिनेटली भाई स्टॉक का बड़ा में रख सकते हो। अगर बात करते हैं कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की, किस किस का पैसा लगा हुआ है, तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में, ओहो माय गॉड दोस्तों देख सकते हो आप स्क्रीन में ऑलमोस्ट 71% के आसपास मालिकों का पैसा लगा हुआ है। तो दोस्तों डेफिनेटली बड़ा पैसा इसमें लगा हुआ है और थोड़ा बहुत डी I I का पैसा और जनरल पब्लिक आपकी मात्र 27% के आसपास है। दोस्तों डेफिनेटली स्टॉक का बड़ा में रख सकते हो क्योंकि इसमें ओवरऑल सब कुछ बढ़िया है। एक बार आप देख लेते हैं स्टॉक का चार्ट। दोस्तों मैंने ये पिकाडेली एग्रो इंडस्ट्री लिमिटेड का चार्ट खोला हुआ, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। स्टॉक लगातार सपोर्ट लेके पाँच रुपये के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है और स्टॉक का पंद्रह रुपये के आसपास का डबल हाई का रेजिस्टेंस है। डेफिनेटली इस बार ये जो रेजिस्टेंस है ये ब्रेक हो सकता है क्योंकि इसने ये थर्ड टाइम टेस्ट करने जाएगा। तो डेफिनेटली स्टॉक का रडार में रख सकते हो। अगर आप चाहो तो स्टॉक को नौ रुपये दस रुपये के लेवल में बाय करके चल सकती हो और लास्ट स्विंग के आसपास मतलब साढ़े छः रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको top five multibagger penny stock below rupees ten अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप जहां आप कर सकते हो। और कमेंट करके बताओ आपको वीडियो कैसा लगा। और साथ में ही अगर आप वीडियो को शेयर करते हो, मुझे टैग करते हो इंस्टाग्राम में वी आर स्टॉक्स पर या ट्विटर में, डेफिनेटली आपको जो नेक्स्ट संडे को फ्री ऑफ क्लास तो फ्री ऑफ क्लास लूँगा मैं, सेशन लूँगा, उसमें आपको मैं इंक्लूड कर लूँगा। तो भाई मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।